जय हिंद साथियों, गुड इवनिंग, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम लोग एक्सरसाइज सेवन बी पे बात करेंगे और यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन एक से आठ तक कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन क्वेश्चन वन आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। Integration of a x square plus b x plus c d x, इसका समाकलन करना है। तो हमें इसमें कुछ नहीं करना, एक कांस्टेंट है, ए को बाहर कर लेंगे और एक्स क्यूब अपॉन क्यूब, एक पावर ऐड हो गया, नीचे भी एक पावर ऐड हो जाएगा दो में, बी कांस्टेंट है बाहर हो गया, एक्स का x square upon two plus c के साथ डी एक्स, तो डी एक्स का एक्स, सी ऑलरेडी है तो चूँकि हम कुछ और कांस्टेंट लगाएंगे, ये हमारा आंसर है, डी कांस्टेंट लगा है। अगले सवाल पर बात करते हैं, एट जो है कांस्टेंट है बाहर हो गया, इसका समाकलन हो जाएगा, एक पावर ऐड हो जाएगा, आप यहाँ काट भी सकते हैं, माइनस फोर, और यहाँ पे भी एट, यहाँ पे भी एट, ये कट जाएगा दो बार में, प्लस सिक्स और डी एक्स का एक्स सिक्स एक्स, तो ये हो गया आपका एक्स पे power eight minus one by two x पे power eight plus six x. यहाँ पे भी एक्स पावर एट है, यहाँ पे भी एक्स पावर एट है, तो आप इसे और भी लिख सकते हैं, एक बटे दो एक्स पे power eight plus six x plus c, यहाँ पे कॉमन हो गया है और एक में से एक बटे दो, एक बटे दो घट के आ गया है, ये हमारा आंसर हुआ। अगला क्वेश्चन जो है ई पे पावर एक्स का जो समाकलन होगा, ई पे पावर एक्स होगा, टू साइन एक्स का जो होता है minus cos x minus three cos x का होता है साइन एक्स, तो ये हो गया ई पे power x minus two cos x minus three sine x plus c, ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर है, एक्स स्क्वायर का जो समाकलन होगा, ये डायरेक्ट मैं कर रहा हूँ, x power cube upon cube minus cos x का जो होगा sine x plus sec x into tan x का होता है सेक एक्स, सी लग जाएगा, ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं, एक्स प्लस थ्री अगले ब्रैकेट में two x plus five d x, इसका जब हम लोग इसमें गुणा करेंगे तो हमें मिल जाएगा two x square plus five x plus six x plus fifteen d x.
तो जैसे हम लोग समाकलन इसका करेंगे तो दो कांस्टेंट है, बाहर हो जाएगा। X power cube upon cube, five constant है, दोनों को ऐड कर लीजिए एक ही में, ग्यारह कांस्टेंट में बाहर हो जाएगा और एक्स का हो जाएगा x square upon two plus पंद्रह कांस्टेंट है और डी एक्स का एक्स प्लस सी, ये हमारा आंसर है। इसको हम लोग देखते हैं, पहले हम इसका एक्सपेंड कर लेते हैं, वन प्लस एक्स का होल क्यूब का a cube plus b cube plus three a b फार्मूले पर और एक क्वेश्चन में प्लस बी गुणा करने पे हमें यही मिलने वाला है और पूरे का बटे है रूट एक्स, तो अलग अलग हम लोग डिवाइड करेंगे, वन के साथ डी एक्स का हो जाएगा तो one upon root x d x plus three constant के रूप में हम बाहर कर ले रहे हैं और one upon root x x और यहाँ पे डी एक्स ये पद बच रहा है, तो इसके साथ हो जाएगा x cube upon root x d x, यहाँ भी थ्री है, थ्री बाहर, x square upon root x d x. देखिए एक दो तीन चार पद हैं, एक दो तीन चार पद, तो इस तरीके से हो गया। और भी बढ़ा सकते हैं, ये ऊपर जाएगा minus one by two d x हो जाएगा, थ्री एक में से एक बटे दो घटेगा तो एक्स पे एक बटे दो ही होगा डी एक्स प्लस तीन में से एक बटे दो घटेगा तो एक्स पे हो जाएगा पाँच बटे दो डी एक्स और तीन बाहर है और दो पावर में से एक बटे दो घटेगा तो एक्स पे हो जाएगा तीन बटे दो डी एक्स। इसे हम लोग आगे बढ़ाते हैं तो आगे जैसे बढ़ाएंगे तो एक पावर ऐड हो जाएगा, सॉरी हम लोग हमें समाकलन करना है, minus one by two plus one minus one by two plus one plus three one by two plus one, नीचे भी one by two plus one plus यहाँ पे five by two plus one और नीचे भी हो जाएगा five by two plus one plus three और three by two plus one, नीचे भी three by two plus one. याद रहे जितना पावर ऊपर उतना ही पावर, पावर उतना ही संख्या नीचे रहेगा। अब दो एक कम दो में से एक गया एक, एक बटे दो नीचे हो जाएगा माइनस में एक बटे दो, सॉरी प्लस में एक बटे दो होगा, दो एक कम दो में से एक प्लस में एक बटे दो प्लस थ्री, और यहाँ पे थ्री बाई टू, नीचे भी थ्री बाई टू, थ्री से थ्री कैंसिल हो सकता है, प्लस एक्स पे पावर सेवन बाई टू, नीचे भी seven by two, plus three से थ्री यहाँ भी कैंसिल हो सकता है, और थोड़ा सा अभी आप इसे मत काटिए, पहले हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। थ्री एक्स पावर पाँच बटे दो, नीचे भी हो जाएगा पाँच बटे दो, ये कटेगा नहीं, ऊपर जा गुणा हो जाएगा, और दो और एक्स पावर एक बटे दो रूट एक्स लिख सकते हैं, प्लस ये दो ऊपर चला जाएगा, एक्स पे power three by two plus two by seven x power seven by two plus six by five x power five by two plus c, ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवन आप देख सकते हैं स्क्रीन पर लिखा है integration of three x power cube plus two x square plus three x plus two d x upon three x square plus one. नीचे से थ्री कॉमन होकर बाहर हो गया वन बाई थ्री और ये बच गया। अब इस रूप में हमारा सवाल आ गया है तो हमें इसे करना होगा डिवाइड। तो जैसे हम इसे डिवाइड करेंगे तो, तो भाग देने के पश्चात हमें ये दो पद प्राप्त होंगे। तो अब इन दोनों पदों का हम लोग समाकलन कर लेते हैं। तो one by three three x plus two d x minus one by three one upon one plus x square d x, आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं। तो वन बाई थ्री थ्री बाहर और x square upon two plus two और d x x minus one by three, और ये फार्मूला है tan inverse x plus c, ये हमारा आंसर है। नीचे आप चाहें तो इसमें मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, थ्री से थ्री कैंसिल होके x square by two plus two by three x minus one by three tan inverse x plus c, ये भी आंसर हो सकता है। क्वेश्चन नंबर आठ, और ये हो जाएगा ऊपर जाएगा तो एक्स पे minus one by two d x और इंटीग्रेशन ऑफ एक्स पे one by two d x. Easy way में हो सकता है इसका समाकलन। X power minus one by two plus one, नीचे भी minus one by two plus one minus और x power one by two plus one, नीचे भी one by two plus one plus c लगा दीजिए। X power one by two, नीचे minus one by two minus x power three by two, नीचे भी three by two plus c, तो माइनस दो रूट एक्स, चूँकि x power one by two है, minus two by three x power three by two plus c, ये हमारा आंसर है। तो आज के लिए इतना ही। मैं आशा करता हूँ आप कंटिन्यू लगे रहिए मेरे साथ, और इसी लॉकडाउन में हम लोग मई लास्ट या जून के पहले सप्ताह तक पूरा कंप्लीट मैथ इंटर का हम लोग समाप्त कर देंगे। जल्द ही हम अलेवन का भी मैथ चालू करने वाले हैं और दस के गणित पर हम अपना काम चालू कर दिए हैं। तो आप हमारे वीडियो के साथ बने रहिए। जल्दी ही हम मैथ जैसे समाप्त हो जाएगा उसके बाद हम फिजिक्स को भी आगे बढ़ाएंगे और जल्दी से ही उसे भी हम समाप्त कर देंगे। तो आज के लिए इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।